शिक्षा सुधार रोजगार की तरफ से मैं नीरज एक बार फिर आपके साथ, और शिक्षा विभाग की समीक्षा बैठक के बाद एक बड़ा लेटर जारी हुआ है। लेटर में साफ तौर पर 10 वर्ष की छूट की बात कही गई है और हम आपको वो लेटर भी दिखाएंगे। शिक्षा सुधार रोजगार लगातार इस पर आपको अपडेट देता रहा है और स्टेट पीड़ित अभ्यर्थियों के लिए बड़ी खुशखबरी है कि अब 10 सालों की छूट की मंजूरी मिली है। रंजीत कुमार जो शिक्षा के निदेशक हैं उनके द्वारा बैठक की गई और बैठक के बाद ये बड़ा फैसला लिया गया है और एस टीईटी में अब 10 वर्ष की छूट अभ्यर्थियों को दी जा रही है। अभ्यर्थियों को ये खुशखबरी हम दे रहे हैं शिक्षा सुधार रोजगार के चैनल पे। अभ्यर्थी लगातार हमारे संपर्क में थे और इस लेटर की बात हमने कही थी कि एक दो दिन में जारी होगा, पर शिक्षा विभाग ने साफ तौर पर लेटर जारी कर दिया। आपके स्क्रीन पर वो लेटर है, लेटर संख्या देख सकते हैं 1425 है 2019, बिहार सरकार शिक्षा विभाग के द्वारा और रंजीत कुमार जो शिक्षा के निदेशक हैं उनके द्वारा ये पत्र जारी किया गया है। आपके स्क्रीन पर उनका नाम है। अभ्यर्थियों के लिए बड़ी खबर है कि अब 8 सालों की नहीं 10 सालों की छूट पर मंजूरी मिली है। जैसा कि हमने आपको बताया कि पिछले दिनों हाई कोर्ट से ये बड़ा आदेश आया था, जिस आदेश में ये कहा गया था कि 8 सालों की छूट दी जाए, पर अब शिक्षा विभाग ने ये बड़ा बयान दिया है। आपको हमने पहले ही बताया था कि शिक्षा विभाग में समीक्षा बैठक हुई थी इस संबंध में, और समीक्षा बैठक के बाद अब ये बड़ा बयान और एक बड़ा लेटर आपके स्क्रीन पर है, आप देख सकते हैं। साफ तौर पर लिखा है कि प्रारंभिक विद्यालयों के शिक्षक नियोजन में अधिकतम उम्र सीमा में छूट प्रदान करने के संबंध में स्पष्टीकरण दिया गया है शिक्षा विभाग के द्वारा। विभागीय पत्रांक बारह उनहत्तर है और 25/9/2019 तारीख आज की आप देख सकते हैं। महाशय उपयुक्त विषयक प्रारंभिक पत्र के द्वारा अधिकतम उम्र सीमा में छूट प्रदान करने के संबंध में पत्र की कंडिका 1 में उल्लेखनीय है कि विभाग में आरक्षित कोटि के उम्मीदवारों को सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा स्वीकृत अधिकतम उम्र सीमा में छूट दिया गया है। इसके अलावा कोई छूट अधिकतम उम्र सीमा में अलग से दे नहीं है। विदित हो कि उक्त दिशा निर्देश एस टीईटी 2019 की परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए आवेदन के संबंध में है। राज्य के प्रारंभिक विद्यालय में वर्ष 2019-20 में शिक्षकों के नियोजन की कार्रवाई बिहार शिक्षक प्रारंभिक शिक्षक नियमावली 2012 एवं बिहार नगर निकाय प्रारंभिक शिक्षक नियमावली 2012 के आलोक में की जा रही है। इस नियमावली के नियम 10 में वर्णित है कि शिक्षक पद पर नियोजन हेतु शिक्षित उम्मीदवारों को प्रत्येक कोटि में निर्धारित अधिकतम उम्र सीमा में 10 वर्षों की छूट दी जाएगी। कृपया उक्त विषय वस्तु स्थिति से अवगत होते हुए अनुवर्ती कार्रवाई की जाए। विश्वास भाजन रंजीत कुमार सिंह, डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह जो शिक्षा के निदेशक है और उनके द्वारा ये बड़ा बयान और बड़ा लेटर जारी किया गया। अभ्यर्थियों में खुशी की लहर हो सकती है। अब देखना यह है कि नए सिरे से फॉर्म भरने की तारीख कब निकलती है और कब अभ्यर्थियों को ये बड़ा लाभ मिलता है। दस वर्षों की छूट की बात की जा रही है STET 2019 परीक्षा में और अभ्यर्थी आठ सालों की छूट की बात कर रहे थे, पर अब शिक्षा विभाग ने लेटर जारी करके दस वर्षों की छूट दी है। शिक्षा सुधार रोजगार हर कदम आपके साथ, इस पर हम ताज़ा अपडेट और आपको देंगे अगले वीडियो में। बने रहिए शिक्षा सुधार रोजगार के साथ। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।